नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं दा न्यूज और आपकी साथ मैं हूँ स्रिस्टी विज्रा यहाँ पर दिल्ली के अशोका होटल में एंजे की बैठक की शुरुआत हो गई है और देखे उधर मैं बात करूँ बैंगलोर पहुच जाए तो वहाँ पर विपक्ष की एक जुटता देखने को मिली है लेकिन दिल्चस पर इसमें कहानिया इतनी निकल कर आरी है कि एक एक पर विसलेशन जरूरी है ताकि आपको समझ में आया कि बाते क्या च्छन कर बैंगलोर से सामने आ रही है दर्श को सबसे बड़ा अपडेट इसमें सामने आ आई है कॉंग्रस की कारे करता हो की खेर छोड़िये अब मैं आपको बयानों को सुनाती हूं कि क्या क्या बयान रहुल गांधी इनके केजरीवाल और इधर ममता बिनरजिन दे दिया है जब विपक्षी एकता वहां पर जुटना शुरू ही तो वहां पर मीडिया कर्मियों विपक्षियों से बाच्चित की है एक एक करके बयान वाइरल हो रहे हैं सबसे पहला तंज तो इनके नाम पर देखा जा रहा है देखिए इन्हों ने अपने विपक्षी गठबंधन का नाम इंडिया रखा है आपको हसी आई होगी जरूर मैं समझ रही हूं इस बात को इं इंडिया का नाम पड़ा सबसे पहले बाच्चिक में आपसे करूंगी राहुल गांधी के बयान पर क्या उन्होंने विपक्षी एक जुट्टा पर भाशन दिया है देखिए उनका है यह लड़ाई कि ऑपोजिशन और बीजेपी की बीच में लड़ाई नहीं है देश की आवाज को दबाया और कुछला जा रहा है यह देश की आवाज के लिए लड़ाई है और इसी लिए यह नाम चुना गया अचे एंडियन नाशनल डिवेलीपमेंटल इंक्ल्यूसिव अलायऎस हे मतलब इन्डिया ड़ाई मंझे ऑर इंडिया की बीच में है नरेंद्र मोदी जी और इंडिया की बीच में है उनकी विचारधारा और इंडिया के बीच में है आप जानते हो जब भी कोई हिंदुस्तान के सामने खड़ा होता है इंडिया के सामने खड़ा होता है तो जीत किसकी होती है कहने की ज़रूरत भी नहीं है मैंने कहा दूसरी मीटिंग है कि इसके बाद हमारी मीटिंग महरास्ट्रा में होगी और हमने निन्ने लिया है ति कि अब हम एक एक्शन प्लान त्यार करेंगे यहां हम एक साथ मिलकर देश में हमारी विचाल धारा के बारे में और जो हम देश के लिए करने जा रहे हैं उसके बारे में अब चलिए आते हैं नरेंद्र मोदी के लिए क्या क्या तंज यहां पर ममता ने कसा जाहिर सी बात है ममता बेनरजी का काम ही ये है और देखे इन्होंने कहा राहूल गांधी ने कहा चर्चा के दौरान हमने इंडिया नाम को चूस किया बैठक में काफी सार्थक चर्चा हुई है अच्छी चर्चा हुई है हम एक्शन प्लान्ट तैयार करेंगे ममता से जब पत्रकारों ने रिदना और बेचना यहां पर विपक्ष क्या कर रहा है उधर एंडिये में भी पाला बदला जा रहा है और इधर विपक्ष की एक जुट्ता भी देखी जा रही है इसमें भी पाला बदलने की कवायत तेज आगे सुनिए अर्विन किजरिवाल को तो पूरा देश ही खत्र हो रहा है यह कहा है अर्विन किजरिवाल ने जिनकी खुझ राजनीती बाढ़ में बैगई बाढ़ में इसलिए बही है राजनीती क्योंकि कल ही केंद्रिया मंत्री ने कहा कि जो जिस तरीके से क्याबिनेट मिनिस्टर ने कहा कि अर्विन किजरिवाल बाढ़ में जनता को दूपता छोड़ वहाँ बैंगलोर में बैठे हैं तो जनता उसका हिसाब लेगी अपने राजजुती चमकाने के लिए भले चले गए हो लेकिन जनता एक एक करके हिसाब इन पक्षी दलों से लेगी आगे सुनिये नहीं क्या कहा हम सब भारत के सपने को लेकर यहां आए हैं क ऐख़िए और ममताब इनजीय और अरविन चिरिवाल यह चारों की बैयान से खुँद पंजाब में कौंग्रेस किकाई खफा है और इधर पश्शिम बंगाल में कौंग्रेस कीनीता कौंग्रेस आला कमान से खफा हो गए हैं कि उस इनसान के साथ आप बैठ कर रात्री भोच कैसे कर सकते हैं आप बैठ कर खाना कैसे खा सकते हैं जिसने पश्ची मंगाल में कॉंग्रेस कर रहे करता हो की हत्या करवाई हो तो देखिए सबसे जादा जो चर्चा हो रही है यह वो हो रही है नरेंद्र मोदी का काट कौन यानि नरेंद सर पर ये बातों की सच्चाई सामने आ रही है दर्शकों मैं आपको ये भी बता दू अर्टिस दल NDA में शामिल होना ये कोई साधारन सी बात नहीं है आज मैंने तस्वीरे देखी आपने देखी होगी जब चिराग पासवान नरेंद्रे मोदी के बगल में आये तो नरेंद् मोदी के हनुमान 24 में चिराग पासवान होंगे चिराग पासवान ने एक बहुत अच्छा इंटर्व्यू दिया है इंटर्व्यू में जब पूछा गया कि बीच में बीजेपी के साथ नहीं थे तो देखिए मैं आपको आज खुला से कर रही हूं बता रही हूं आपको क्य चिराग पासवान ने खुला सकी चिराग पासवान को कियूं हनुमान कहा जाских रहा है राम जी के लिए जब लक्षमन मुर्षित हुए थे तो समझीवनी बूटी जो लग कर आय थे हनुमान जी हाँ कि देखे सीता जी को वापस लाने में भी हनुमान जी का ही हाथ है ऐसे ही एंडिये के कुन्बे में हनुमान चिराग पासवान को इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि नितीश कुमार ही विपक्ष के नेतरत्मा में नेता बने हुए है अभी फलहाल और मैं आपको ये भी बता दू चिराग जी की बात करें चिराग पासवान की तो चिराग पासवान ने केवल नितीश कुमार की वज़े से बीजेपी का दामन छोड़ा था आज पत्रकारों से बात्चुत करते हैं उन्होंने खुलासा कर दिया है मैं आपको ये भी बता देती हूँ चिराग पासवान ने ये भी बात के दी नितीश कभी इधर कभी उधर मुझे बीजेपी और नरेंद्र मोदी से कभी दिकत नहीं हुई अगर दिकत हुई होती तो मैंने उप्चनाओं में भाजपा की कैंडिडेट्स के लिए घुम घुम कर गाओं में वोट नहीं मांगा होता अभी बिहार में शुरू से पसंद करता हूँ प्रधान मंत्री के नेत्रित्वा में काम करना मेरे लिए भाग्यवान की बात है और मैं करूंगा यूआ नेता हैं चहेते हैं बिहार में एक बहुत बड़ी पकड राम विलास पासवान के देहांत के बात काफी मुश्किलों का उन्होंने सामन हुई है अभी जनता बेनकाप कर रही है और इधर राहुल गांधी की सांसदी चली गई है और शरतपवार पर पूरे मीडिया की निगाहे है कैमरा शरतपवार पर ही है शरतपवार बड़ा खेला कर सकते हैं तो देखने वाली बात होगी फिलाहाल आपको मैंने पूरे बयानों को भी बता दिया क्या बयान दिया है और इधर सबसे बड़ी चर्चा नरेंदर मोधी का काठ कौन तो बने रही है और आप भी ज़रूर कमेंच करें आपको क्या लगता है विपाक्ष में कौन वो निता होगा जो नरेंदर मोधी के सामने पी-एम उमिदवार अपने आपको गोशित करेगा और पूरे दल मिलकर उसका समर्थन करेंगे क्या राहूल गान्दी होंगे जो कि खुद सांसदी खोए बैठे हैं तो क्या लगता है किसका नाम सामने आ सकता है जरूर अपनी बातों को रखें बहुत शुक्रिया आपका अब तक दे न्यूस से झाले कि लिए.